आज हम लोग UP APO का पेपर करने जा रहे हैं, जो कि जीएस का पेपर है, मेंस का 2019 का। तो हम इसको जो है एक एक करके जो है इसमें डिस्कशन करेंगे। हालांकि ये कुछ क्वेश्चंस ऐसे हैं जो उस टाइम के हिसाब से ही रेलिवेंट थे, उस टाइम जो है न्यूज़ में थे। अब के टाइम में इसका आने के चांस कम होंगे, लेकिन फिर भी अगर ऐसा कोई क्वेश्चन है तो आपके इन्फॉर्मेशन के लिए भी ये ज़रूरी होगा कि आप इसको सुनें और जानें। तो चलिए फिर हम लोग स्टार्ट करते हैं अपने फर्स्ट क्वेश्चन से। हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है, critically explain the provision of citizenship amendment act 2019। तो सिटीजनशिप अमेंडमेंट एक्ट के बारे में हमें इसमें बताना है। तो इसको जो है 11 दिसंबर 2019 में पास किया गया और ये एक तरीके से परसिक्यूटेड रिलीजियस माइनॉरिटीज़ जो हैं अफगानिस्तान, बांग्लादेश, पाकिस्तान से, वहाँ की कंट्रीज़ में जितने भी रिलीजियस माइनॉरिटीज़ हैं और जो परसिक्यूटेड हैं, तो जो कि हिंदूज हैं, सिख हैं, बुद्धिस्ट हैं, जैन्स हैं, पारसी है, क्रिश्चियन हैं, जो कि दिसंबर 2014 से पहले के इंडिया में आए हुए हैं, तो उनको जो है यहाँ पे उसका सिटीजनशिप ग्रांट किया जाएगा इंडिया का। और ये मुस्लिम्स इसमें जो है एग्जेम्प्टेड थे, मुस्लिम्स को इसमें से एलिजिबल नहीं किया गया है, क्योंकि ये सारे कंट्रीज़ जो हैं ये मुस्लिम मेजॉरिटीज़ कंट्रीज़ हैं। और दूसरा ये कि ये अपने इनका स्टेट रिलीजन ही मुस्लिम है, तो ऐसा जो है नहीं हो सकता कि मुस्लिम्स यहाँ पे परसिक्यूटेड में आए। तो ये एक ऐसा एक्ट है जो फर्स्ट टाइम जिसको रिलीजन को बेस बना के जो है सिटीजनशिप ग्रांट किया गया है। और ये जो है ग्लोबल इसको क्रिटिसिज्म भी मिला है और इंडिया में कई लोगों ने इसको बहुत पसंद भी किया है। तो इसको जो है पास किया गया था 11 दिसंबर 2019 को और ये जो है प्रेसिडेंट रामनाथ कोविंद जी ने साइन किया था इसको 12 दिसंबर 2019 को और ये 10 जनवरी 2020 से इफ़ेक्टिव है, मतलब तब से ये लागू हो चुका है। और कई स्टेट में इसको चैलेंज भी किया जा चुका है, स्पेशली आसाम वगैरह में। और ये बहुत ही उस टाइम बहुत ही न्यूज़ में था और इसकी वजह से अपोजिशन पार्टी जो थी उन्होंने काफ़ी प्रोटेस्ट भी किए थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, what does article 35 A of Indian constitution say, why was it removed on 5 August 2019, what is its likely impact on future of Jammu and Kashmir.
तो ये जो आर्टिकल है थर्टी फाइव ए, ये भी बहुत ज़्यादा कंट्रोवर्सी में रहा था और बहुत ज़्यादा इसके ऊपर भी इशू उठा था। तो ये एक एक तरीके से जे एंड के लेजिस्लेचर के द्वारा वहाँ के जो लोग हैं, रेजिडेंट हैं, वहाँ के जो है परमानेंट रेजिडेंट बनाने का इसको जो है राइट और प्रिविलेज इस आर्टिकल के अंदर दिया गया था। इसको जो है प्रेसिडेंशियल ऑर्डर के द्वारा ऐड किया गया था 1954 में और इसको कभी पार्लियामेंट से पास कराया ही नहीं गया। इसमें क्या-क्या जो है क्वालिटीज़ थी, एक तो सबसे पहले ये था कि permanent resident of state and provide special right and privilege to residents. एक तो इससे क्या होता था कि परमानेंट रेजिडेंट जो भी है वहाँ पे, उनको एक स्पेशल राइट और प्रिविलेज दिया जा सके, इस आर्टिकल के अंदर दिया जा रहा था 1954 से लेके 2090 तक, जब तक जो है आर्टिकल 370 को हटाया नहीं गया। दूसरा इसमें क्या था कि इसमें ability to purchase land and immovable property, और इसमें जो है वहाँ के रेजिडेंट्स को जो है लैंड परचेज करने का जो है राइट मिलता था। और इससे क्या होता था कि बाहर के लोग जो हैं वो जम्मू एंड कश्मीर में लैंड परचेज नहीं कर पाते थे, वहाँ के लोकल इलेक्शंस में कंटेस्ट भी नहीं कर पाते थे, क्योंकि वहाँ के हिसाब से जो है वहाँ का परमानेंट रेजिडेंट बनना बहुत ही मुश्किल प्रोसेस था, क्योंकि ये वाला आर्टिकल जो था थर्टी फाइव ए, ये जो है उस समय इफ़ेक्टिव था। लेकिन अब जब से इसको हटा दिया गया है, थर्टी फाइव ए को आर्टिकल 370 के साथ ही हटाया गया है, और आर्टिकल 370 ही था जो इसको जो है इफ़ेक्टिव बनाता था। लेकिन अब उसके जो है नलीफाई होने के बाद अब इस ऑर्डर को भी जो है कैंसिल कर दिया गया है, नल एंड वाइड कर दिया गया है। तो इसके जो है इन इनएप्लीकेबिलिटी के बाद, मतलब इसको जो है जब से नल एंड वाइड ठहराया है तब से जो है कुछ चेंज आए हुए हैं, चेंज आया है वहाँ के जो है लेजिस्लेचर में और परमानेंट रेजिडेंस के स्टेटस में। अब अब क्या है कि जो भी पर्सन 15 इयर्स तक अगर जम्मू एंड कश्मीर में रह लेता है उसको जो है परमानेंट रेजिडेंट मिल जाएगा। दूसरा, अगर कोई पर्सन यहाँ पे सात साल तक लगातार स्टडी करता है, अपने टेंथ टेंथ और ट्वेल्थ यानी बोर्ड एग्जाम्स के पेपर भी यहीं से देता है जम्मू एंड कश्मीर से, उसको भी यहाँ का सिटीजन या रेजिडेंटशिप मिल जाएगा, यहाँ की डोमिसाइल मिल जाएगी। अगर कोई पर्सन है, सेंट्रल गवर्नमेंट ऑफिशियल है और वो जो है जम्मू एंड कश्मीर में टेन ईयर्स तक सर्व कर देता है, वहाँ पे सर्विस दे लेता है, तो वहाँ पर उसे और उसके बच्चों को भी जे एंड के डोमिसाइल मिल जाएगा। तो ये जो है इसका विवाद था। और इससे क्या इम्पैक्ट होगा, इसको जो है क्यों हटाया गया? क्योंकि ये जो है एक तरीके से इंडिया को, इंडिया के जो दूसरे जो सिटीजन हैं उसको जो है डिस्क्रिमिनेट करता था, क्योंकि ये इंडिया का पार्ट है तो इंडिया के पार्ट में जैसे और भी दूसरे स्टेट में ऐसा कोई स्पेशल प्रोविज़न नहीं था, तो डिस्क्रिमिनेशन जो है नहीं हो, होता है दूसरे स्टेट में, क्योंकि हम अभी भी अपने स्टेट से जाके दूसरे स्टेट में जो है ज़मीन खरीद के वहाँ का जो है परमानेंट रेजिडेंट बन सकते हैं, डोमिसाइल बन सकते हैं। लेकिन इसको हटने के बाद तो बाहर के ऑल ओवर इंडिया के जो पर्सन हैं, सिटीजन हैं, वो आके यहाँ पे रह सकते हैं और यहाँ का भी परमानेंट रेजिडेंट ले सकते हैं और डोमिसाइल बना के यहाँ के इलेक्शन में अपनी भागीदारी दे सकते हैं। तो ये यहाँ पे जो है इसीलिए इसको हटाया गया क्योंकि ये पूरे इंडिया को जो है कट करता था, इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन को जो है एक लोअर राइट देता था as compare to Jammu and Kashmir का स्पेशल जो है कॉन्स्टिट्यूशन। तो जम्मू एंड कश्मीर का एक अलग ही जो है कॉन्स्टिट्यूशन चलता था और अलग ही एक्ट भी हुआ करते थे, जैसे आईपीसी की जगह रणबीर पेनल कोड हुआ करता था। तो ये सबको नलीफाई करते हुए जो है फाइव अगस्त 2019 को इसको हटा दिया गया। और इससे क्या होगा, फ्यूचर इम्पैक्ट इस पर क्या आएगा कि बाहर के लोग भी आकर यहाँ पे रहने लगेंगे तो यहाँ के वोटिंग राइट्स उनको मिलेंगे और यहाँ के जो इलेक्शन होते हैं वहाँ पर ये लोग इम्पोर्टेंट रोल प्ले करेंगे। तो ये इसका फ्यूचर होगा। और दूसरा, ऑल ओवर इंडिया से जब यहाँ पे पर्सन आएंगे तो उनको भी लगेगा कि इंडिया का पार्ट है और तो, और यहाँ पर डेवलपमेंट होगी और इकोनॉमिक एक्टिविटी भी बहुत ज़्यादा होगी। नेक्स्ट क्वेश्चन था हमारा, what is the dispute between India and Nepal on border issue, how this dispute will impact Indo Nepalese relationship on socio economic and political areas. तो इंडो नेपाल का जो बॉर्डर इशू था वो काला पानी टेरिटोरियल इशू को लेके था। काला पानी नदी के ही जो है ये एक तरीके से उत्तराखंड का जो पार्ट है कुछ कुमायूं रीजन जो है, और नेपाल का जो सदर्न पार्ट है और नदर्न नॉर्थ नेपाल, नॉर्थ का नॉर्थ साउथ पार्ट जो है वो कुमायूं रीजन से उत्तराखंड से लगता है और वो जो है एक डिस्प्यूटेड पार्ट है। तो, तो इस रीजन को जो है 1997 से नेपाल क्लेम करता आ रहा है, लेकिन इंडिया का उससे पहले से ही जो है एग्रीमेंट अंग्रेज़ों के साथ हो रखा था कि ये इंडिया का पार्ट होगा। तो इसीलिए जो है यहाँ पर डिस्प्यूट उठा। और जो करंट गवर्नमेंट थी, जो उस टाइम की जो अभी ट्वेंटी नाइनटीन की गवर्नमेंट थी, वो एक तरीके से एंटी इंडिया हो गई और चाइना के प्रो हो गई। तो इस इस इशू को लेके जो है चाइना ने भी इनका समर्थन किया नेपाल का, तो बैक में खड़े रहे। तो इसीलिए नेपाल के जो भी वो थे जो प्राइम मिनिस्टर थे उन्होंने एंटी इंडिया जो है रुख अपना लिया था। How this dispute will impact Indo Nepalese relationship on socio economic and political areas. तो इंडो नेपाल रिलेशनशिप में ये बहुत ही इम्पोर्टेंट फेज है डिसाइड करने का। तो एक्चुअली इसमें नेपाल को जो है डिसाइड करना चाहिए कि इंडिया के साथ जो है इंडिया ने हमेशा जो है नेपाल का सपोर्ट ही किया है। नेपाल एक लैंडलॉक कंट्री है तो इंडिया से ही सारा जो है प्रोडक्ट जाता है। इवन नेपाल के लोग जो है इंडियन आर्मी में भी सर्व करते हैं। तो नेपाल बहुत ज़्यादा डिपेंडेंट है इंडिया पे और नेपाल के में जाने के लिए वीज़ा भी नहीं लगता। नेपाल के लोग इंडिया में आकर काम भी करते हैं। तो अगर इस डिस्प्यूट की वजह से जो है दोनों गवर्नमेंट आपस में अड़ जाती हैं, दोनों गवर्नमेंट आमने सामने आ जाती हैं, तो यहाँ पे क्या है कि इंडो नेपाल रिलेशनशिप में काफ़ी इम्पैक्ट आ सकता है। Describe India France relation in the light of strategic partnership. तो इंडिया और फ्रांस का जो रिलेशनशिप है ये एक बहुत ही स्ट्रेटेजिक और इम्पोर्टेंट रिलेशनशिप है। और इंडिया और फ्रांस स्ट्रेटेजिक रिलेशनशिप मतलब बहुत ही इम्पोर्टेंट और एक तरीके से फ्यूचर ओरिएंटेड और प्रोएक्टिव स्टेप, इसको जो है स्ट्रेटेजिक पार्टनरशिप कहते हैं। तो फ्रांस ने इंडिया के साथ हमेशा जो है एक स्ट्रेटेजिक पार्टनरशिप को निभाया है। राफेल का मामला हो या न्यूक्लियर सबमरीन का, हमेशा जो है फ्रांस ने इंडिया का हेल्प ही किया है। इवन हमेशा यूनाइटेड नेशन में फ्रांस ने सिक्योरिटी काउंसिल में इंडिया के पोजीशन को लेके हमेशा फेवर ही किया है। तो इंडिया नेपाल इंडिया और फ्रांस रिलेशन जो है ये एक तरीके से बहुत इंपॉर्टेंट रिलेशनशिप है और ये जो है इम्प्रूव होती ही जा रही है। हम दिन ब दिन देख रहे हैं कि इंडिया और फ्रांस के बीच का ट्रेड भी बढ़ रहा है। इवन डिफेंस सेक्टर में बहुत सारे जो है एग्रीमेंट्स भी हुए हो रखे हैं। और दूसरा जो है मिलिट्री एक्सरसाइज भी होता है जिसका नाम है गरुड़ा। और इंडिया नेपाल में गरुड़ा मिलिट्री एक्सरसाइज होता है और गरुड़ शक्ति भी एक मिलिट्री एक्सरसाइज होता है जो कि इंडिया और इंडोनेशिया के बीच होता है। तो हमें गरुड़ा और गरुड़ा शक्ति का ध्यान रखना है एग्जाम में कि कुछ भी आ सकता है। तो गरुड़ा जो एक्सरसाइज है एक तरीके का बायलैटरल एक्सरसाइज है और ये जो है एक बार एक साल जो है फ्रांस में होता है, फिर नेक्स्ट ईयर इंडिया में। तो इस तरीके से ऑल्टरनेटिवली इसको जो है किया जाता है। तो ये सब जो भी पॉइंट्स थे ये फेवर करते हैं इंडिया फ्रांस के स्ट्रेटेजिक पार्टनरशिप को। अब हम जो है नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। Briefly discuss the implications of newly introduced industrial relation code bill 2019। तो 2019 में ये एक कोड बिल था, लेकिन अब जो है इसको प्योरली कोड बना दिया गया है। तो 28 सितंबर 2020 से जो है इसको इसको जो है पास करा दिया गया है, लेकिन अभी इसको रेटिफाई नहीं किया गया, अभी इसको जो है गैजेट में डाला नहीं गया कि ये कब से एनफोर्स होगा। तो इसके बारे में हम लोग थोड़ा सा डिस्कस कर देते हैं कि इसमें आखिर है क्या, ऐसे क्या प्रोविजंस हैं।
तो इसमें जो है ट्रेड यूनियन एक्ट जो है 1926 का, उसको जो है अमेंड किया गया है और उसके साथ साथ ही जो एम्प्लॉयमेंट की कंडीशंस हैं उसमें भी जो है बदलाव लाया गया है। और जिस तरीके से इंडस्ट्रियल डिस्प्यूट जो अराइज होते हैं वर्कर और वर्कमैन और एम्प्लॉयर के बीच में, तो उनका जो इन्वेस्टिगेशन है और सेटलमेंट है उसमें भी कुछ इम्प्रूवमेंट किया गया है। तो इसमें क्या है कि it introduce more conditions for workers on strike, lay off, retrenchment. तो इसमें काफ़ी सारे जो है बदलाव किए गए हैं। बेसिकली इसमें जो है तीन एक्ट्स में बदलाव किया गया है। वो तीन एक्ट्स हैं, trade union act, industrial dispute act, industrial employment standing order act 1946। तो इसमें जो है काफ़ी बदलाव किया गया है। ये अभी जो है फोर्स में नहीं आया है, लेकिन ये ऑलरेडी पास हो चुका है, ये एक एक्ट बन चुका है। तो देखते हैं गवर्नमेंट इसको कब से इन्फोर्स करवाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, describe the benefits and challenges of the gig economy, is Indian economy moving in this direction. तो गिग इकॉनमी क्या होता है? एक तरीके से ये एक मार्केट होता है characterised by prevalence of short term contracts. तो इसमें जो है टाइम टाइम के हिसाब से जो है ये एक तरीके का मार्केट जो है इसको पिक्चर में आता है। जैसे कि अगर हम फॉर एग्जांपल देखें कि ये कोविड में हमने देखा कि मास्क का जो है बहुत ज़्यादा डिमांड आया, सैनिटाइज़र का बहुत ज़्यादा डिमांड आया। तो यहाँ पे क्या है कि कॉन्ट्रैक्चुअल लेबर्स जो थे उनको जो है हायर किया गया एकदम शॉर्ट टर्म के लिए, तो जिससे कि प्रोडक्शन ज़्यादा बढ़ाया जा सके। तो ये एक तरीके का जो है शॉर्ट टर्म कॉन्ट्रैक्ट होता है और ये जो है कभी-कभी डिमांड में जब आता है तब जो है इसमें जो है लेबर इसमें आके काम करते हैं और अपना जो है इकॉनमी में योगदान देते हैं। दूसरा एक तरीके का temporary living of independent workers for short term commitment. तो शॉर्ट टर्म के जो है ये कमिटमेंट होता है और टेम्परेरी हायरिंग किया जाता है इसमें इंडिपेंडेंट वर्कर्स का। तो अगर ऐसा कोई सिचुएशन आ जाता है तो वहाँ पे क्या होता है कि इंडिपेंडेंट वर्कर्स को हायर करके कॉन्ट्रैक्ट के साथ उसमें अपना काम कराया जाता है। तो ये क्या है कि टाइमली होता है, ये एक तरीके का मतलब रेगुलर इकॉनमी में ये कंट्रीब्यूट नहीं करता है, लेकिन कभी-कभी ये इकॉनमी को बहुत हाई कर देता है। मतलब जब डिमांड आती है इन सब चीज़ों की तो वो क्या होता है कि वहाँ पे तो कमाई ज़्यादा हो जाती है, लेकिन जब डिमांड नहीं रहती तो इसका बिल्कुल डिमांड नहीं रहता। तो इस वजह से जो है ये एक तरीके का स्टेबल इकॉनमी नहीं बना के रखता। लेकिन जब भी इसका डिमांड आता है तो बेनिफिट्स तो होता ही है। तो इकॉनमी के साथ ये थोड़ा सा जो है ऊपर नीचे करने वाली बात है। Is Indian economy moving in this direction? तो इंडियन इकॉनमी बिल्कुल इस डायरेक्शन में मूव कर रहा है, क्योंकि इंडिया का जो मार्केट है अभी, स्पेशली जो पॉलिसी लेके आए है Modi government, make in India policy, उसमें दूसरा ये है कि जो जिस तरीके से ये गवर्नमेंट जो है लोकल मार्केट बढ़ाने के लिए, लोकल जो स्मॉल स्केल इंडस्ट्रीज़ हैं उसको बढ़ाने के लिए जो है सब्सिडाइज सब्सिडी देती है और बहुत ज़्यादा जो है लोन देती है। तो ये एक तरीके का इनको बढ़ावा देने की ही कोशिश हो रही है। तो ये भी जो है ये गिग मार्केट का हिस्सा है। नेक्स्ट है हमारा define artificial intelligence and discuss the ethical issues involve in its use. तो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस हम लोग देखते हैं ये कि क्या होता है। एक तरीके से जो मशीन्स होती हैं वो कंप्यूटर्स होते हैं, ये एक तरीके के आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस हैं। तो it is an intelligence which perceives, synthesize and infer information demonstrated by machines as oppose to intelligent displays by animals and humans. तो एक तरीके का जो है ह्यूमंस और एनिमल्स को रिप्लेस करके जो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का यूज़ किया जाता है और मशीन्स के थ्रू जो है काम कराया जाता है। तो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस में क्या क्या इंक्लूड होता है? इसमें जो है वेब सर्च इंजन्स आ जाते हैं, सेल्फ ड्राइविंग कार आ जाती है जैसे टेस्ला की जो है। तो इसमें जो है एक, एक तरीके से क्या हो रहा है कि ये जो है टेक्नोलॉजी के साथ जो है इम्प्रूवमेंट करते जा रहे हैं जो है हम लोग, और इससे क्या होता है कि जो ह्यूमन कैपेसिटी है काम करने की, ह्यूमन का इंटेलिजेंस है, उसको जो है रिप्लेस कर दिया जाता है आर्टिफिशियल मशीन्स के द्वारा, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के द्वारा। तो इसमें जो है कौन-कौन से एथिकल इश्यूज इन्वॉल्व होते हैं? इस सबसे पहले तो इसमें एम्प्लॉयमेंट का जो है इशू इन्वॉल्व होता है। इसमें क्या होता है कि लॉस ऑफ एम्प्लॉयमेंट होता है, बहुत ज़्यादा जो है अनएम्प्लॉयमेंट बढ़ जाता है, क्योंकि अब ऐसी मशीनें आ गई हैं जो दस लोगों का काम अकेले ही कर देती हैं। तो उन दस लोगों का काम जो है वो तो वेस्ट हो गया, वो दस लोग जो है अनएम्प्लॉयड हो गए। तो इस तरीके से यहाँ पे एथिकल इश्यूज इन्वॉल्व होता है। दूसरा इनइक्वालिटी आता है। मशीन के द्वारा किया गया काम जो है वो किसी को जो है ज़्यादा पैसा दिलाती हैं, किसी को कम पैसा दिलाती हैं। जैसे जो ऑपरेटर होगा मशीन का, उसको तो ज़्यादा पैसा मिलेगा, तो बाकी जो लेबर होंगे तो उनको जो है कम पैसा मिलेगा। तो ये एक तरीके से इनइक्वालिटी को भी बढ़ावा देती है। ह्यूमैनिटी ह्यूमैनिटी का भी इशू इसमें आ सकता है, क्योंकि बहुत सारे लोग अनएम्प्लॉयड हो जाएंगे तो उनका जो है जो रोजी रोटी है वो नहीं चल पाएगी। और एक और तरीके से भी इसको देख सकते हैं कि अगर सारे काम मशीन ही करेंगे तो ह्यूमन वैल्यूज़ को जो है समझ नहीं पाएंगे। ह्यूमन वैल्यूज़ को जो होगी वो डिग्रेड होती चली जाएगी। फॉर एग्जांपल अगर मैं बताऊं, जैसे बैंक में हम गए, हमें बहुत ही अर्जेंट पैसे निकालने हैं। अब वहाँ पे जो है एटीएम लगा हुआ है, एटीएम से आप जो है पैसे निकालिए, तो उसमें अगर मान लो कोई चीज़ इशू आ जाता है और हम पैसा नहीं निकाल पाते हैं, उसमें सक्सेस नहीं हो पाते हैं, तो हमारा तो इशू वहाँ पे मतलब सॉल्व नहीं हो पाएगा। हमें अर्जेंट पैसों की ज़रूरत है तो पैसे नहीं मिल पाएंगे। वहीं अगर उस मशीन की जगह कोई ह्यूमन बैठा होगा तो वो कुछ करेक्ट अपने जो है उसको करेक्ट करके ह्यूमैनिटी को मतलब थोड़ा सा ह्यूमन वैल्यूज़ को सपोर्ट कर सकता है उस बंदे को।
तो इस तरीके से यहाँ पे ह्यूमैनिटी का भी इशू आता है। दूसरा सिक्योरिटी का भी इशू है। अगर कुछ मान लो ख़राब हो जाए मशीन में तो वो जो है सिक्योर नहीं रह जाएगा और उससे जो है नुकसान भी हो सकता है। तो ये हमारा आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस है और इसके साथ जो है सीरियसली एथिकल इश्यूज जो है इन्वॉल्व हैं, जो कि हमने अभी डिस्कस किए। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, describe how a common man can get the benefit of scientific innovation as they have become highly commercialised. तो यहाँ पे जो है साइंटिफिक इनोवेशन की बात की जा रही है। तो साइंटिफिक इनोवेशन क्या होता है? Practical implementation of ideas that result in the introduction of new goods और सर्विसेज और इम्प्रूवमेंट इन ऑफरिंग गुड्स और सर्विसेज। तो एक तरीके से साइंस का यूज किया जाता है उसको जो है टेक्नोलॉजी को इम्प्रूव करने के लिए। इनोवेशन में सब कुछ मतलब कुछ नया इनोवेट करना, एक नए तरीके से किसी चीज़ को मॉडिफाई कर देना और उससे जो है कॉमन मैन को फ़ायदा होता है, इवन कॉमर्शियली भी फ़ायदा होता है। तो इस तरीके से उसको डिज़ाइन कर देना कि जो है कॉमन मैन के लिए आसान हो जाए उस चीज़ को काम करना या फ़ायदा उठाना। प्रॉफिट मोटिव इसमें जो है इन्वॉल्व होता है। तो इनोवेशन इन्वॉल्व्स इंजीनियरिंग प्रोसेस, तो इसमें इंजीनियरिंग प्रोसेस का इस्तेमाल किया जाता है। तो common man can become more efficient, output improves, earn more money. तो इसमें क्या है कि अगर साइंटिफिक इनोवेशन किसी चीज़ में किया जाता है तो उसमें क्या होता है कि कॉमन मैन जो है वो मोर एफिशिएंट हो जाता है, क्योंकि जब मैक्सिमम काम अगर साइंटिफिक इनोवेशन के द्वारा आसान हो जाएगा तो अपना जो एनर्जी है, कैपेसिटी है, वो दूसरे काम में लगाएगा वो, मतलब आ, उसी काम को और ज़्यादा टाइम तक कर पाएगा और ज़्यादा एक्यूरेसी के साथ कर पाएगा। और इससे क्या होगा, उसका आउटपुट इम्प्रूव होगा, उससे मनी ज़्यादा कमाएगा और उसकी लाइफ स्टाइल इम्प्रूव हो जाएगी और इनडायरेक्टली कंट्री का भी इम्प्रूवमेंट होगा। तो ये साइंटिफिक इनोवेशन के फ़ायदे थे। अब हम चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, जो कि है write not notes on the following. Precision medicine. तो इसे जो है कभी-कभी पर्सनलाइज्ड मेडिसिन भी कहते हैं। तो it is an innovative approach to tailoring disease prevention and treatment that takes in account differences in people genes, environment and life style. तो एक तरीके से ये जो है मेडिसिन प्रोवाइड किया जाता है इसमें, एक तरीके का जो है ये जो है इमर्जिंग अप्रोच है, जिसमें क्या होता है कि ट्रीटमेंट किया जाता है डिजीज़ का और प्रिवेंशन किया जाता है कुछ चीज़ों को ध्यान में रखते हुए। जैसे कि इसमें जीन्स पे ध्यान दिया जाता है, इन्वायरमेंट पे ध्यान दिया जाता है और लाइफ स्टाइल पे ध्यान दिया जाता है। अलग-अलग पर्सन के हिसाब से अलग-अलग जो है दवाइयों को जो है प्रिस्क्राइब किया जाता है। तो इसी को जो है पर्सनलाइज्ड मेडिसिन कहा जाता है। नेक्स्ट है हमारा स्ट्रेटेजिक सेल।
तो इजी लैंग्वेज में अगर कहें कि अगर कोई पब्लिक एंटरप्राइज है, अगर उसमें 50 परसेंट से से 50 परसेंट शेयर से या ज़्यादा अगर कोई जो है सेल कर देता है या ट्रांसफ़र कर देता है 50 परसेंट या उससे ज़्यादा, तो एक तरीके से ओनरशिप कंट्रोल पे फ़र्क आता है। तो इसी को जो है स्ट्रेटेजिक सेल कहते हैं। The process of transferring or selling a substantial portion up to 50 percent or higher share of ownership and control of a public enterprise to some other entity is known as strategic sale. तो अपना मैक्सिमम शेयर अगर दूसरे किसी एंटिटी को बेच दिया जाता है तो उसमें जो है ओनरशिप जो है दूसरे के पास चली जाती है, तो इसको स्ट्रेटेजिक सेल कहते हैं। जिस तरीके से अभी ट्विटर के साथ हुआ, इलॉन मस्क ने जो है स्ट्रेटेजिक सेल के थ्रू जो है ओनरशिप एक्वायर किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा डिजिटल इंडिया पे। Digital India is a flagship program of the government of India with a vision to transform India into a digitally empowered society and knowledge economy. तो डिजिटल इंडिया जो है एक तरीके का एक प्रोग्राम है जिसके थ्रू इंडियन गवर्नमेंट जो है डिजिटलाइज करना चाह रही है। जिस तरीके से हम देखते हैं डिजी लॉकर आया, फिर जो है हमने ऑनलाइन पेमेंट करना शुरू किया, ये सब डिजिटल डिजिटल इंडिया का ही एक उदाहरण है। नेक्स्ट है हमारा निपा वायरस। निपा वायरस का जो साइंटिफिक नेम है निपा हेनिपा वायरस है। It is a bat borne virus that causes Nipah virus infection in human and other animals, a disease with a high mortality rate. तो ये एक तरीके का animal to human transferable virus है, तो कम्युनिकेबल वायरस है ये, एक एनिमल से जो है ह्यूमन में फैल सकता है और ह्यूमन टू ह्यूमन भी फैल सकता है। और इसका जो मेन कॉज है वो फ्रूट बैट्स है, बैट बोर्न वायरस है ये, और ये एक तरीके का जानलेवा है, घातक भी हो सकता है। नेक्स्ट जो है Urkund. Urkund is a completely automated system against plagiarism है और ये जो है सक्सेसफुली यूज़ किया जा रहा है यूनिवर्सिटीज़ कॉलेज के के द्वारा ऑल अराउंड द वर्ल्ड में। तो उरकुंड सिस्टम क्या करता है, checks all documents against the three central source areas, the internet, published material such as journals, books etcetera, previously submitted students memoranda, case studies and examination work. Basically एक तरीके का ये एंटी प्लेगरिज्म सॉफ्टवेयर है। अब प्लेगरिज्म क्या होता है? प्लेगरिज्म ये होता है कि किसी के वर्क को, किसी के रिसर्च को या किसी के आइडिया को कॉपी कर लेना। तो ये जो है बहुत ज़्यादा प्रेवलेंट है इंडिया में। दूसरे का आइडिया जो है चुरा के उसको अपना बता देते हैं लोग। तो इस तरीके से जो है इसको सॉफ्टवेयर को डेवलप किया गया था। तो ये एंटी प्लेगरिज्म सॉफ्टवेयर है। ये क्या करता है कि आइडिया को जो है लीक नहीं होने देता, उसको कॉपी करने से रोकता है। ये सॉफ्टवेयर है एक तरीके का।
Urkund software. Next question है हमारा, write short notes on the following. Aquaponics के ऊपर जो है शॉर्ट नोट्स लिखना है। तो एक्वापोनिक्स क्या होता है? एक तरीके के एक्वापोनिक्स दो वर्ड से मिलके बना है, एक्वाकल्चर प्लस हाइड्रोपोनिक्स। तो एक्वाकल्चर क्या होता है? एक्वाकल्चर होता है growing of fish in a pond और आर्टिफिशियल इन्वायरमेंट। तो जहाँ पे फिश को जो है पाला जाता है, एक्वाकल्चर किया जाता है। हाइड्रोपोनिक क्या होता है? Growing of plants usually in a soil less environment. तो बिना मिट्टी के जो है पानी के अंदर पौधों को उगाना हाइड्रोपोनिक्स कहलाता है। तो इन दोनों को अगर ऐड कर दिया जाए तो एक्वापोनिक्स बनता है। और एक्वापोनिक्स क्या होता है? Cultivation of fish and plant together in a constructed environment. तो इसमें जो फिश जो अपना वेस्ट रिलीज करता है उसके थ्रू जो है प्लांट न्यूट्रिएंट गेन करता है, उसी को ही गेन करता है। तो इस तरीके से जो है एक्वापोनिक्स को एक कंस्ट्रक्टेड इन्वायरमेंट मिलता है जहाँ पे फिश और प्लांट दोनों आपस में डेवलप होते हैं। नेक्स्ट जो है हमारा इंटेलाइट्स। इंटेलाइट्स एक तरीके का वायरलेस सिस्टम होता है जो थ्री डी थ्री डायमेंशनल में होता है और ये जो है स्मार्ट ट्रैफिक सिग्नल को रेगुलेट करता है। इसमें बेसिकली क्या होता है कि सेंसर लगा होता है, सेंसर सिस्टम लगा होता है और ये जो है ट्रैफिक सिग्नल को जो है कंट्रोल करता है। और इसको जो है सबसे पहले मोहाली में लगाया गया था, Mohali Punjab. Ports of call, तो it is an intermediate stop for a ship on its schedule journey for cargo operation और taking on supplier of fuel. तो ऐसा होता है कि कई कई बार बीच में जो शिप जा रही होती है समुंदर से एक जगह से दूसरे जगह पे, तो बीच बीच में उनका ऑयल और फ्यूल जो है ख़त्म हो जाता है। तो उसको रिफ्यूल करने के लिए बीच में एक स्टॉपेज बना दिया जाता है कि यहाँ पे आप आके फ्यूल को भर सकते हो और अपनी जर्नी को कंटिन्यू कर सकते हो। एक तरीके के कार्गो शिप्स में ज़्यादा होता है ये, तो वहाँ पे जो है इस तरीके के इस तरीके से जहाँ पे जो है फ्यूल को भरवाना रहता है तो उसको जो है पोर्ट ऑफ कॉल कहते हैं। नेक्स्ट है हमारा कॉप ट्वेंटी फाइव। तो कॉप जो एक सीरीज चलता आ रहा है ट्वेंटी फाइव, अभी तो कॉप ट्वेंटी सेवन हो रहा है, हुआ है मतलब अभी शर्म अल शेख इजिप्ट में हुआ है कॉप ट्वेंटी सेवन। तो यहाँ पे कॉप ट्वेंटी फाइव की बात कर रहा है। कॉप ट्वेंटी फाइव एक तरीके का United Nation Framework Convention on Climate Change के ऊपर जो है मीटिंग करते हैं देश। तो ये हुआ था मैड्रिड स्पेन में। तो कॉप पच्चीस का इतना ही रोल है कि क्लाइमेट चेंज के ऊपर यहाँ पे आके लोग कॉन्फ्रेंस करते हैं। स्टारलिंक प्रोजेक्ट, स्टारलिंक प्रोजेक्ट एक तरीके का एक low cost satellite based broadband network है जो ग्लोबल इंटरनेट एक्सेस प्रोवाइड कर सकता है और इलॉन मस्क इसके ओनर हैं स्टारलिंक प्रोजेक्ट के। लेकिन बहुत सारे कंट्रीज़ ने इसको जो है सिक्योरिटी रीजन की वजह से अपने कंट्री में अलाउ नहीं किया है।
नेक्स्ट है corona virus. Corona virus are large family of virus that may cause a horrific life living pandemic since 2019। तो कोविड नाइन्टीन जो वायरस आया था ये वुहान शहर से निकला था बीजिंग के, तो वहाँ से इसको वायरस जो है इंडिया में आया और काफ़ी लोगों ने इसमें जो है अपना, अपनी जान गंवाई। एक तरीके का ये पेंडेमिक था और इसी के चक्कर में ही जो है लॉकडाउन भी लगा था इंडिया में। नेक्स्ट है एम्फान। एम्फान एक तरीके का साइक्लोन फॉर्म हुआ था बे ऑफ बंगाल के ऊपर, तो उस टाइम जो है अम्फान तूफ़ान आया था। तो ऐसे बहुत सारे तूफ़ान आते रहते हैं। रीटा आई तूफ़ान था, फिर कैटरीना तूफ़ान था, फिर हमने देखा था कि तितली तूफ़ान आया था, और अभी हाल ही में कौन सा तूफ़ान आया है 2022 में बे ऑफ बंगाल में, ये जो है सितरंग तूफ़ान है। ये अभी न्यूज़ में है, ये आ सकता है हमारे एग्जाम में। नेक्स्ट है हमारा प्रधानमंत्री जन आरोग्य योजना। एक तरीके का ये जन आरोग्य योजना जो है ये world's largest health insurance scheme है और जो कि फुल्ली फाइनेंस्ड बाय गवर्नमेंट है। तो जन आरोग्य योजना जो है एक तरीके का इंश्योरेंस स्कीम है जो गवर्नमेंट के द्वारा लाया गया है। नेक्स्ट है हमारा वेव समिट। वेव का फुल फॉर्म होता है world association for women entrepreneurs और इसका एक और फुल फॉर्म हो सकता है world association for working equitation. तो एक तरीके का जो है समिट होता है ये विमेन एंटरप्रेन्योर्स को बढ़ावा के लिए, उनके एम्पावरमेंट के लिए। तो यहाँ पे आके सब लोग जो है अपने अपने आइडियाज़ शेयर करते हैं। नेक्स्ट हमारा कार्टोसैट थ्री। कार्टोसैट थ्री जो है एक advance Indian earth observation satellite है जो कि built and develop by ISRO है। तो अर्थ ऑब्जर्वेशन सैटेलाइट है जो अर्थ को जो है बारीकी से ऑब्जर्व करेगा कि कौन से ज्योग्राफिकल एरिया में, कौन से रीजन में कौन कौन सी घटनाएं घट रही हैं। ये कार्टोसैट थ्री का काम है। नेक्स्ट हम देखते हैं write the full forms of the following abbreviation. ये फुल फॉर्म्स जो हैं ये रिपीट होते रहते हैं, तो इसका भी हमें जो है पता होना ज़रूरी है। तो आइए एक एक करके देखते हैं इसे। तो फर्स्ट है हमारा इसमें I T U. I T U का फुल फॉर्म होता है इंटरनेशनल टेलीकम्युनिकेशन यूनियन। नेक्स्ट है हमारा ज्ञान। ज्ञान का होता है global initiative of academic network. Next है हमारा I O M, international organisation for migration. ASHA, ASHA workers हम लोग जानते ही हैं। आशा का फुल फॉर्म होता है accredited social health activist. POCSO act, POCSO का होता है protection of child from sexual offences. N C L T, national company law tribunal. S A R S, severe acute respiratory syndrome. ASSOCHAM, ASSOCHAM का फुल फॉर्म होता है associated chambers of commerce and industry in India.
UNESCO, United Nation Educational Scientific and Cultural Organization. F S S A I, Food Safety and Standard Authority of India. तो ये जो है फुल फॉर्म्स हैं। आइए अब नेक्स्ट देखते हैं। ये है name the authors of the following books. Making Aid Work, Making Aid Work जो है Angus Deaton, Robert Bates, Alice Anston और अभिजीत बनर्जी ने मिलकर इस किताब को लिखा है। कागज़ की नाव, कागज़ की नाव लिखा है नासिरा शर्मा ने। The moment lift, moment lift लिखा है मेलिंडा फ्रेंच गेट्स ने। और माय जर्नी जो है इसको लिखा है एपीजे अब्दुल कलाम आज़ाद ने। एपीजे अब्दुल कलाम की और भी कुछ जो है राइटिंग्स है जो एग्जाम में आ सकती हैं, इसमें से जो बहुत इंपॉर्टेंट है वो ये है turning points, learning how to fly, my life, indomitable spirit. ये सब किताबें जो हैं ये एपीजे अब्दुल कलाम की हैं। विंग्स ऑफ फायर। नेक्स्ट है we are displaced. We are displaced लिखा है मलाला यूसुफजई ने। वैसे तो मैंने ऑथर्स एंड बुक्स की सीरीज़ जो है दो तीन सीरीज़ वीडियोज़ इसमें ऑलरेडी डाल चुका हूँ, तो आप लोग वहाँ से देख सकते हैं और वहाँ से आने के चांस बुक्स एंड ऑथर्स में से ज़्यादा है। और वो न्यूली जो, स्पेशली जो पॉलिटिशियंस या फेमस राइटर्स ने लिखा है उसको मैंने वहाँ पे कवर किया है जो इम्पोर्टेंट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, with which sports are the following associated. तो डुरंड कप फुटबॉल से रिलेटेड है, सुल्तान अजलान शाह ट्रॉफी जो है ये हॉकी से रिलेटेड है, देवधर ट्रॉफी क्रिकेट से है और राइडर कप जो है गोल्फ से है, थॉमस कप जो है बैडमिंटन से है। नेक्स्ट हम देखते हैं in which fields have the following person achieved fame. Soumya Swaminathan एक चेस खिलाड़ी हैं, बहुत अच्छा चेस खेलती हैं। तो सौम्या स्वामीनाथन, आर वैशाली, प्रज्ञानंदा, ये सब जो है इंडिया के चेस ग्रैंड मास्टर्स हैं। पिनाकी चंद्र घोष जो है फर्स्ट लोकपाल हैं इंडिया के। हिमा दास एथलीट हैं जो 100 मीटर 200 मीटर का ही रेस करती हैं। मोहाना सिंह जो है एक एयरक्राफ्ट पायलट थी। अभिनंदन वर्तमान जो थे फाइटर पायलट थे जो पाकिस्तान में जिनका लैंड हो गया था फाइट, वो बहुत ज़्यादा जो है उस टाइम न्यूज़ में थे। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, what are meant by the following sustainable development goals. ये क्या होते हैं? ये कलेक्शन ऑफ 17 इंटरलिंक्ड गोल्स हैं design to be a shared blueprint for peace and prosperity for people and the planet now and into the future. एक तरीके से ये 17 गोल्स सेट किए हैं यूनाइटेड नेशंस के द्वारा जो कि अचीव करने हैं।
हमें फ्यूचर में। तो इसमें जो है एजेंडा 2030 तक जो है बनाया गया है। तो 2030 तक जो है एक तरीके का जो है गोल सेट किया गया है कि वहाँ तक हमें इन सब चीज़ों को अचीव करना है। इसमें कुछ टारगेट्स हैं, जैसे हंगर को हटाना है, पॉवर्टी कम करना है, एम्प्लॉयमेंट देना है, वीमेन को एम्पावर करना है, मोर्टेलिटी रेट घटाना है, ये सब चीज़ें जो है एस डी जी गोल्स के अंदर आती हैं। नेक्स्ट है हमारा G I tag. G I tag is a name and a sign used on products which correspond to a specific geographical location और origin. It is an indication of product source and is intended as a certification that a product process product possess certain qualities. तो अलग-अलग जगहों के अलग-अलग जी आई टैग दिए जाते हैं, जहाँ से जो है स्पेशली जो है प्रोडक्ट निकलते हैं, वहाँ के प्रोडक्ट जो है फेमस होते हैं। तो अलग-अलग जगहों के अलग-अलग जो है प्रोडक्ट्स के जी आई टैग सबको दिए गए हैं। जैसे अभी कोलकाता का जो रसगुल्ला है उसको जो है जी आई टैग मिला हुआ है। ऐसे ही बहुत सारी जगहों के जी आई टैग जो है मिले हुए हैं। नेक्स्ट है हमारा ट्राइफेड। ट्राइफेड है tribal cooperative marketing federation of India, ये इसका फुल फॉर्म है। It is a national level cooperative body under the administrative control of ministry of tribal affairs, government of India. तो एक तरीके का ये कोऑपरेटिव मार्केटिंग टेक्निक है जो कि मिनिस्ट्री ऑफ ट्राइबल अफेयर के द्वारा जो है एडमिनिस्ट्रेटिव एडमिनिस्ट्रेशन इसका किया जाता है। और ये जो बेसिकली जो ट्राइबल जो हैंडमेड जो चीज़ें बनाते हैं, जो होममेड इंडस्ट्रीज़ हैं, उनको जो है बढ़ावा देने के लिए इसको जो है बनाया गया था। नेक्स्ट है हमारा जीन साइलेंसिंग। जीन साइलेंसिंग का मतलब होता है जीन नॉकडाउन। तो regulation of gene expression in a cell to prevent the expression of a certain gene. तो एक तरीके से इसमें क्या होता है कि अगर कोई जेनेटिक डिजीज़ से सफ़र कर रहा है तो उस जीन को जो है इनएक्टिव करने की कोशिश की जाती है, उसको रेगुलेट किया जाता है। तो ज़्यादातर ये कैंसर से कॉम्बैट करने के लिए लिया किया जाता है, या फिर कोई न्यूरो जो है न्यूरो से रिलेटेड, ब्रेन से रिलेटेड अगर कोई डिसऑर्डर है तो उसमें जो है इसको यूज़ किया जाता है। तो बेसिकली इसमें जो इफ़ेक्टिव जीन होता है, जो डिफेक्टिव जीन होता है, उसको जो है उसके प्रभाव को कम किया जाता है, क्योंकि हम जानते हैं जीन्स ही जो है हमारी बॉडी के को जो है प्रभावित करते हैं। जैसे किसी का बाल कैसे होगा, किसी के नाक कैसे होंगे, किसी की क्वालिटीज़ कैसे होगी, ये जीन्स ही डिसाइड करता है। काला पानी टेरिटोरियल डिस्प्यूट, ये हमने ऊपर भी डिस्कस किया हुआ है। ये जो है इंडिया नेपाल के बीच का टेरिटोरियल डिस्प्यूट था, जिसे नेपाल 1997 से उठाता आ रहा है। तो आइए अब हम लोग जो है लास्ट क्वेश्चन पे ओर चलते हैं और इसको भी शॉर्ट में डिस्कस करते हैं। Briefly discuss renewable energy expansion programmes in India. तो रिन्यूएबल एनर्जी एक तरीके से ऐसी एनर्जी होती है जो रिन्यू हो सकें, मतलब रिप्लेनिश हो सकें, जो जिसको हम जो है बार बार यूज़ कर सकते हैं। जैसे अगर हम बात करें कोयले की तो वो एक नॉन रिन्यूएबल सोर्स है, क्योंकि कोयला एक बार ख़त्म हो जाएगा तो उसको बनने में काफ़ी टाइम लगता है। लेकिन अगर हम सोलर एनर्जी को यूज़ करें, विंड एनर्जी को यूज़ करें, तो ये बार बार जो है इतना जल्दी ख़त्म नहीं होंगे और ये रिप्लेनिश होते रहते हैं। तो इसके कुछ प्रोग्राम्स हैं जिसके बारे में यहाँ पे डिस्कस करने को कहा गया है। इंडिया में कौन कौन से प्रोग्राम को जो है बढ़ावा दिया जा रहा है रिन्यूएबल एनर्जी को लेके। तो सबसे पहले इसमें जो है सोलर, जो इंडिया ने इंटरनेशनल सोलर अलायंस जो एक बॉडी बनाई है, तो इसका जो हेडक्वार्टर है वो गुड़गांव में है। तो ये एक तरीके का जो है सोलर प्रोग्राम है जो इंडिया में जो है इस गवर्नमेंट ने बढ़ावा दिया है, मोदी गवर्नमेंट। दूसरा अगर हम बात करें तो एक गोवर्धन स्कीम भी लेकर आया है, जहाँ पे गोबर, जो गांव में जो पशु होते हैं जो गोबर करते हैं, तो उनसे भी जो है रिन्यूएबल एनर्जी एक तरीके का बनाया जा सकता है, गोवर्धन स्कीम। तो और दूसरा यहाँ पे डैम्स भी बनाए जा रहे हैं, बहुत सारे डैम्स जो हैं बन रहे हैं। तो ये सब चीज़ें जो हैं एक तरीके के रिन्यूएबल एनर्जी के प्रोग्राम हैं जो ये गवर्नमेंट बढ़ावा देती है। नेक्स्ट है हमारा define disaster management and discuss recent trends in disaster management with reference to India. तो डिजास्टर मैनेजमेंट जिस तरीके से नाम ही बता रहा है कि डिजास्टर यानी आपदा आने पर जो है किस तरीके से मैनेज करनी है चीज़ों को। तो इसके लिए एक एक्ट भी बना हुआ है, डिजास्टर मैनेजमेंट एक्ट 2005 का, और उसके अंदर ही जो है नेशनल डिजास्टर मैनेजमेंट अथॉरिटी बनाया गया है, जो कि home affairs, ministry of home affair के अंडर काम करती है। तो ये इसके जो चेयरमैन हैं वो एक्स ऑफिशियो चेयरमैन जो है वो प्राइम मिनिस्टर होते हैं। तो इस समय नरेंद्र मोदी जी इसके प्राइम मिनिस्टर हैं। तो डिजास्टर जिस तरीके से आता है तो हम लोग देखते हैं कि एक स्पेशल जो है बॉडी बनी हुई है डिजास्टर मैनेजमेंट के लिए। तो वहाँ पे जो है डिजास्टर आपदा को झेलने के लिए ट्रेनिंग दी जाती है लोगों को। तो यहाँ पे स्पेशल ट्रेनिंग दिया जाता है लोगों को कि वो डिजास्टर से लड़ सकें। इस समय जो है इंडिया में भूकंप आने का खतरा बहुत ज़्यादा है, क्योंकि हम देखते आ रहे हैं कि जो हमारे हिमालयन रेंज से जुड़े हुए जो क्षेत्र हैं वहाँ पर जो है ज़्यादा भूकंप आने का खतरा बना रहता है। तो इसी को ध्यान में रखते हुए जो हमारी डिजास्टर मैनेजमेंट अथॉरिटी है वो ये चेक करती है कि कौन सा बाढ़ प्रभावित एरिया है और कौन सा भूकंप प्रभावित एरिया है। तो वहाँ पे अपने स्पेशल ऑफिसर्स बना के रखे हैं और डिजास्टर आने पे वो लोग जो है एक्टिव हो जाते हैं और लोकल पुलिस के साथ मिलके जो है डिजास्टर को हैंडल करने का जो है प्रयास करते हैं, जिससे जान माल का नुकसान कम हो। सबसे पहले जो है जान बचाई जाती है, उसके बाद जो है कोशिश करते हैं कि जो है माल भी बचाया जा सके। तो ये था हमारा आज का पेपर डिस्कशन, जो जीएस का 2019 का पेपर था। आशा है कि आप सबको जो है इससे मदद मिलेगी। अब हम नेक्स्ट वीडियो में, नेक्स्ट वीडियो के साथ, नेक्स्ट नए टॉपिक के साथ हम मिलते हैं। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, थैंक यू।